नमस्कार, राम राम। आप लोग JK Media देख रहे हैं और Hyderpora Encounter के अंदर हम आपको हर अपडेट दे रहे हैं। जो भी Hyderpora Encounter के बाद लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा जी ने एक मैजिस्ट्रियल इंक्वायरी भी बिठाई है जिसके अंदर दस दिनों का समय मांगा है। लेकिन इसी बीच में Kashmir के अंदर जो है सियासत लगातार चल रही है। कल भी Mehbooba Mufti जी जो हैं गवर्नर हाउस तक जाते हैं एक प्रोटेस्ट रैली के रूप में और ये कहते हैं कि गवर्नर साहब जो है माफ़ी मांगे। और हालांकि गवर्नर साहब ने जो है मजिस्ट्रियल इंक्वायरी बिठा दी हुई है, लेकिन अभी भी जो है सियासत इस पर पूरी चल रही है। हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं डॉक्टर ताहिर चौधरी जी, जो कि भाजपा के स्पोक्स पर्सन हैं। डॉक्टर साहब, आप इस पूरे इंसिडेंट को किस तरह से देखते हैं? हालांकि गवर्नर साहब ने भी इंक्वायरी बिठा दी हुई है, लेकिन अभी भी जो मैडम महबूबा हैं या फिर उमर अब्दुल्ला या बाकी Kashmir के जो सियासतदान हैं वो इसके ऊपर सियासत खेल रहे हैं और लगातार लोगों को जो है प्रवोक कर रहे हैं।
देखिए, हैदरपुरा का जो इंसिडेंस हुआ जब, तो ये बहुत सारी चीज़ें सामने आई हैं और जब ये चीज़ें बाहर निकली कि ऐसा हो गया, ऐसा दो लोगों की शहीद हो गए जो इनकाउंटर में, और कहा गया कि वो मिलिटेंट नहीं थे, और ये चीज़ें सरकार ने, एडमिनिस्ट्रेशन ने बड़ी सीरियसली ली। हमारे ऑनरेबल एलजी साहब ने उसी टाइम पे उसके बारे में सोचा, सेंट्रल हाई कमांड ने भी सोचा और भारतीय जनता पार्टी की भी हमारी हाई कमांड ने इसके बारे में सोचा कि ऐसी अगर आवाज़ें उठ रही हैं वैली के अंदर तो इसके बारे में देखा जाए। और जब उसके ऊपर एक इंक्वायरी बिठा दी गई, सारी चीज़ें सामने आएंगी, क्लियर आएंगी, दूध का दूध पानी का पानी सामने आएगा और जो भी फैसला होगा क्लियर पब्लिक के सामने आएगा। तो इन चीज़ों का इंतज़ार करना चाहिए। लेकिन बड़ी बदकिस्मती है Jammu Kashmir की रीजनल पार्टीज़ की, स्पेशली मैं एनसी की बात करूँगा, पीडीपी की बात करूँगा, और इस टाइम पे इस तरह का माहौल बनाना, इस तरह के प्रोटेस्ट करना, इस तरह की बयानबाजी करना, जब किसी के घर के कोई अफराद चले जाते हैं तो उसके ऊपर सियासत नहीं करनी चाहिए। हम लोग सियासत नहीं करते हैं। और पीडीपी के लोग इस चीज़ का जवाब दें, जब इन लोगों की सरकारें थी तो इनके टाइम पे क्या-क्या होता रहा, कैसे कैसे होता रहा, इन लोगों ने कितनी इंक्वायरीज़ की, क्या लोगों को इंसाफ दिया। एक भारतीय जनता पार्टी है, हमारे माननीय प्रधानमंत्री साहब हैं, उनके लिए पूरे हिंदुस्तान के लोग, स्पेशली Jammu Kashmir की तरफ जितना उनका झुकाव रहता है और हमेशा वो रह, इस सोच से रहते हैं कि Jammu Kashmir के अवाम को इंसाफ मिले अगर कहीं ऐसी घटना हो जाती है। तो अब इंक्वायरी बिठा दी गई है, उसका इंतज़ार करो, अब देखो क्या रिज़ल्ट आती है, क्या इंक्वायरी का अपडेट सामने आता है, वो चीज़ें देखनी चाहिए।
बिल्कुल ताहिर साहब, अगर कुछ इन्वॉल्वमेंट है, अगर इनजस्टिस हुआ है फैमिली के साथ, तो उनको इंसाफ मिलना चाहिए और दूध का दूध पानी का पानी होना चाहिए। लेकिन इसी बीच में बार बार ये बात कहना कि गवर्नर साहब माफ़ी मांगे, तो वैसे तो कई सारे और इंसिडेंट हुए हैं और आज तक कभी बतौर चीफ मिनिस्टर भी माफ़ी नहीं मांगी गई है।
देखिए, ये बहुत बेतुका सा उनकी बयानबाजी है कि हमारे ऑनरेबल एलजी साहब माफ़ी मांगे। एलजी साहब क्यों माफ़ी मांगे? एलजी साहब Jammu Kashmir को देख रहे हैं, डे नाइट देख रहे हैं, और एक ऐसे एलजी साहब हैं जो हर तरफ उनकी नज़र है और ये देखते हैं कि कहीं पे भी कोई ऐसे इंसान के साथ कुछ ऐसा जुल्म ना हो कि जो उनके नोटिस से निकल जाए। और एलजी साहब का बड़ा ज़बरदस्त क्विक एक्शन रहा इस चीज़ के ऊपर जब ये घटना घटी है, और उन्होंने उसके ऊपर सारा सोचने समझने के बाद, सारी चीज़ें देखने के बाद इंक्वायरी बैठा दी है। अब आप लोग इंतज़ार करो, एलजी साहब के ऊपर क्यों उंगलियां उठा रहे हो? एलजी साहब जो कर रहे हैं Jammu Kashmir के लिए, मुझे लगता है कि Jammu Kashmir का आवाम बड़ा खुशकिस्मत है। वो पहले एलजी साहब हैं जो हर टाइम सेंटर हाई कमांड के टच में रहते हैं और Jammu Kashmir के अवाम के लिए जो कुछ वो सोच रहे हैं, मुझे लगता है कि आज तक किसी ने भी इतना अच्छे फैसले और इतना बेहतर Jammu Kashmir के यूथ के लिए, Jammu Kashmir के अवाम के लिए नहीं सोचा होगा जितना इस टाइम पे एलजी साहब सोच रहे हैं।
बिल्कुल। वहीं दूसरी तरफ अगर अगर परिवार मांग रहा है, जस्टिस मांग रहा है, तो उसमें इंक्वायरी भी बिठा दी गई है। क्या लगता है आपको इस इंक्वायरी में एक इंसाफ होगा फैमिली के लिए भी?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी की सेंटर की सरकार, हमारे माननीय प्रधानमंत्री साहब, Jammu Kashmir में यूनियन टेरिटरी में कोई भी अगर इंक्वायरी होती है आज की डेट में तो उसका बिल्कुल मैं कहूँगा सही इंसाफ आएगा और जो भी आएगा सही उसका रिजल्ट सामने आएगा और जो भी आएगा पब्लिक के सामने रखा जाएगा और सबको उसको मानना भी पड़ेगा।
बिल्कुल। सर, जहाँ पर एक तरफ 370 के बाद कंडीशन जो है बिल्कुल कंट्रोल में थी, वहाँ पर अब एक बार फिर से कंट्रोल से बाहर कंडीशन करने की कोशिश की जा रही है। हुर्रियत भी सामने आई और हुर्रियत ने भी बंद की कॉल दी। और इन सब चीज़ों को देखते हुए क्या कश्मीर के अंदर जो हालात ठीक करने की कोशिश की जा रही है, जो सभी लोग मिलकर डेवलपमेंट की बात करें, नया कश्मीर की बात करें, क्या ये कुछ लोग अब फिर से कश्मीर के अंदर जो है बवाल खड़ा करना चाहते हैं?
देखिए, मैं आपको सीधी सी बात बताऊं, चाहे हुर्रियत की बात करो, चाहे पीडीपी की करो, चाहे दूसरी रीजनल पार्टीज़ की करो, चाहे एनसी की बात करो, ये लोग ज़मीनी सतह पे आवाम के बीच में अपना वजूद बिल्कुल खो चुके हैं। जब आज के टाइम पे इनको डेवलपमेंट नज़र आ रही है जो सत्तर साल में इनको नज़र नहीं आई थी, और कहीं ना कहीं इस टाइम पे दोबारा कश्मीर में हालात ख़राब करने के लिए आपने देखा पिछले दिनों में टारगेट किलिंग्स हो रही थी, ये सारी चीज़ों में ये लोग इन्वॉल्व हैं। ये हमेशा इस सोच में रहते हैं कि कैसे श्रीनगर के हालात ख़राब हों, कैसे श्रीनगर में फिर वैसी घटनाएं घटनाएं शुरू हो जाएं जो आज से पहले घटा करती थी, और फिर वैसे हालात ख़राब हों, फिर आवाम के बीच में अपनी जगह बनाई जाए, फिर उस तरह के लोगों को गुमराह किया जाए और फिर किसी तरह से सरकार में वापस आया जाए। वो चीज़ें अब पॉसिबल नहीं है। कश्मीर का आवाम, स्पेशली कश्मीर का आवाम की मैं बात करूँगा, इन लोगों के हथकंडे जानता है और इनको जवाब कश्मीर का आवाम ही देगा।
बहुत बहुत शुक्रिया चौधरी साहब बात करने के लिए। डॉक्टर ताहिर चौधरी जी बात कर रहे थे और बिल्कुल स्पष्ट उन्होंने कहा है कि क्यों LG Manoj Sinha जी माफ़ी मांगे, और उनका ये भी कहना है कि अगर पिछली सरकारों में अगर ऐसी चीज़ें होती रही हैं तो तब कौन सी सरकार ने जो है माफ़ी मांगी है। और इसके अंदर उन्होंने ये भी कहा है कि अगर मनोज सिन्हा जी ने इंक्वायरी ऑर्डर की है तो वक्त जो दस दिनों का मांगा हुआ वो वक्त का इंतज़ार करना चाहिए, उसके बिना जो है सियासत नहीं करनी चाहिए। और एक बार फिर से हुर्रियत वगैरह फिर से जाग उठे हैं, बंद की कॉल दे रहे हैं, हालांकि बंद हुआ नहीं लेकिन बंद की कॉल उनकी तरफ दी गई। फिलहाल ये अभी Hyderpora Encounter के ऊपर अपडेट है। बीजेपी का कहना है कि गवर्नर साहब माफ़ी नहीं मांगेंगे। धन्यवाद, राम राम।